नमस्कार, मैं Laxmi Narayan Gupta, guest lecture commerce, government PG college Bemetara. आज हम लोग प्रिंसिपल ऑफ marketing यानी विपणन के सिद्धांत में यूनिट तीन की प्रोडक्ट यानी उत्पाद के बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। हमने प्रीवियस वीडियो में आप लोग को उत्पाद के बारे में बता दिया था कि उत्पाद है क्या चीज़। उसके बाद अगला वीडियो जो हमारा आया था उसमें हमने उत्पाद अंतरलय या उत्पाद मिश्र की बात कहा था। आज जो है हम लोग पढ़ेंगे उत्पाद पंक्ति या उत्पाद रेखा। असल में उत्पाद पंक्ति या उत्पाद रेखा होता क्या चीज़ है, तो डब्ल्यू जे स्टैंटन बोलते हैं कि आवश्यकी रूप में समान उपयोगों एवं समान भौतिक विशेषताओं वाले उत्पादों का एक विस्तृत समूह उत्पाद रेखा कहलाता है। कहने का मतलब है कि उत्पाद रेखा एक समान प्रकार के, जैसे अगर हम बात करते हैं साबुन की, यानी कपड़ा धोने का साबुन है, अगर उसकी बात करते हैं, फिर उसमें नहाने का साबुन ऐड कर लिए, फिर बर्तन धोने का साबुन ऐड कर दिए, उसके अलावा हम सर्फ की बात करते हैं, सर्फ उसमें ऐड कर दिए, शैम्पू ऐड कर दिए, तो ये जो समान विशेषता, जो भौतिक विशेषता वाले उत्पाद है, ऐसे जो उत्पाद होंगे वह क्या कहलाएगा, उत्पाद रेखा कहलाएगा। उत्पाद रेखा कहने के लिए कुछ दृष्टिकोण जो हमारे पास दृष्टिगोचर है जो उत्पाद रेखा कहलाएँगे, इसमें पहला है समान प्रकार के उपभोक्ता समूह की आवश्यकता की पूर्ति, यानी कोई भी जो उपभोक्ता है उसकी जो आवश्यकता है वो समान प्रकार का होना चाहिए। ठीक। दूसरा, जिनका उपयोग एक दूसरे के साथ किया जाए। अब एक दूसरे के साथ की अगर हम बात करते हैं तो मान लीजिए अगर चाय पत्ती है तो चीनी मिलेगा तभी वो चाय बन पाएगा। चाय पत्ती अपने आप में अधूरा है। यदि हमको चाय पिलाना है तो दूध, चीनी, अदरक और चाय पत्ती डाल करके ही हम चाय बनाएँगे, तब तो उसका उपयोग हो पाएगा। यदि हम केवल पानी को खौला करके उसमें चाय पत्ती डाल दें तो उसका कोई मतलब नहीं रह जाता है। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है कि इनका जो प्रयोग होता है, जो उत्पाद पंक्ति है उसका जो प्रयोग होता है वह साथ साथ होता है, एक दूसरे के साथ साथ होता है। इसके बाद है जिनकी विपणन विधियाँ एक समान होती है, यानी किसी को इस तरह का जो उत्पाद होते हैं उसको बेचने के लिए हमको समान प्रकार की विधियाँ अपनाएँ, अपनाना पड़ता है। विज्ञापन कराएँगे तो एक ही तरह का, बेचने के जो तरीका होंगे वो भी एक ही तरह का होता है। तो कहने का मतलब क्या है कि इनकी जो विपणन की जो भी विधियाँ होंगी, एक उत्पाद को जैसे बेचते हैं वैसे हमारा दूसरा उत्पाद भी बिकेगा। तीसरा, जिन्हें एक मूल्य क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है, जिन्हें एक मूल्य क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। कहने का मतलब क्या, इनकी जो मूल्य है यानी इसकी जो वैल्यू है वह बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं रहते हैं, एक समान पद्धति अपनाते हैं उनकी रेट को तय करते समय। तो इस प्रकार ये जो हम चार पॉइंट देख रहे हैं, यह एक विस्तृत उत्पाद समूह का कुछ लक्षण मान सकते हैं। इसके बाद उत्पाद रेखा जो हम तय करते हैं उसकी रीति नीति क्या है। कभी-कभी जैसे कि हम हम देखते हैं कि एक फर्म होता है, उसके पास पुराने मॉडल के वस्तुएँ होती हैं, लेकिन आज की परिवेश में पुराना वस्तुओं वस्तुएँ एक साथ नहीं बिक बिक पाता। जैसे कि अगर हम अभी मोटरसाइकिल की बात करें तो पहले थ्री जी था, थ्री जी के बाद फोर जी आया, फोर जी के बाद सीधे सिक्स जी। जी का मतलब होता है जनरेशन, यानी अभी इस समय वर्तमान में हमारे पास ये जो है सिक्स बी एस चल रहा है। तो जो पुराने मॉडल है उनका वो तो साथ साथ चल ही रहा है, साथ साथ नया मॉडल भी हमारे पास आता रहता है। तो ऐसी परिस्थिति में कुछ फर्म जो है उत्पाद विविधीकरण का सहारा लेता है, जिससे उसकी जो फैशन के अनुसार नए नए वस्तुओं का वो विक्रय कर सकता है। तो औद्योगिक उपभोक्ता उत्पाद के लिए निर्माता और मध्यस्थ द्वारा अनेक प्रकार के रीति नीति का प्रयोग किया जाता है। इन्हीं रीति नीति में परिवर्तन के फलस्वरूप हमारे उत्पाद रेखा में बढ़ोतरी या घटोतरी होता है। तो आइए देखते हैं कि उत्पाद रेखा की रीति नीति कौन कौन सी होती है। तो पहला है विस्तार रीति नीति, यानी उत्पाद मिश्र का विस्तार रीति नीति। इसमें एक कंपनी जो है क्या करता है कि अपने जो वस्तुएँ होती है, जो उत्पाद श्रृंखला होती है, उसमें विस्तार की रीति नीति बनाती है। यानी अगर उसके पास एक प्रोडक्ट है तो दो, चार, छः, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास, सौ, ये बढ़ाने की बात करता है। हम्म, जैसे जैसे लोगों की आवश्यकता होती जाती है वैसे वैसे वो वस्तुएँ बनाते जाते हैं और उत्पाद जो मिश्र होता है उसमें ये बढ़ोतरी होता जाता है। उसकी जो रेखा उत्पाद पंक्ति इसमें क्या होता है, वो बढ़ोतरी होता जाता है। तो इस प्रकार की जो रीति नीति होती है वो विस्तार की रीति नीति कहलाती है। जैसे एक खाद बनाने वाले कंपनी की बात करते हैं, ठीक है, उसके अलावा औषधि बनाने वाले कंपनी की बात करते हैं। यदि कोई कंपनी जो है औषधि बना रहा है, औषधि बनाने के बाद औषधि बनाने के बाद उसने केवल सर दर्द का टिकिया बनाया है, तो वो आगे चल कर के बुखार का भी टिकिया बनाएगा, ठीक है, हाथ पैर दर्द का भी टिकिया बनाएगा, कुछ दूसरे प्रकार की भी औषधि बनाना शुरू करेगा। तो वो अपने यहाँ क्या कर रहा है, अपने रेंज में विस्तार करता जा रहा है। जैसे मैनकाइंड वगैरह की बात करते हैं तो मैनकाइंड जो है या मैनकाइंड की हम बात करते हैं तो आजकल जो है इनो का जो मुकाबला करने के लिए उन्होंने क्या ले आया है, जीरा, गैसोफास्ट, ठीक। तो ये उत्पाद है एक तरह से। उसके अलावा बहुत सारे अलग अलग चीज़ों के लिए उन्होंने दवाई भी बना रखा है। तो ये उत्पाद श्रृंखला में विस्तार की बात करता है, ठीक। दूसरा है संकुचन, संकुचन संबंधी रीति नीति। संकुचन संबंधी रीति नीति यह बताता है कि यदि यानी आप जो है उत्पाद को बहुत ज़्यादा मत बढ़ाइए, क्योंकि अब उत्पाद को अगर आप ज़्यादा बढ़ा के रख लेंगे तो कुछ चीज़ें पुरानी होती जाएगी, लेकिन वो श्रृंखला में केवल पड़ा रहेगा नाम मात्र का, उससे जो लागत, उससे उसका लागत जो है बढ़ता जाएगा। तो ऐसी परिस्थिति में कंपनी क्या करता है, संकुचन संबंधी रीति नीति अपनाता है, यानी इसको सिंप्लीफिकेशन भी बोल सकते हैं। इसमें क्या होता है कि जो पुराने उत्पाद होते हैं उसको हमने त्याग कर देते हैं, उसको हम हटाते जाते हैं। यानी अगर हमारा पंद्रह उत्पाद चल रहा है तो हम जो उत्पाद का विक्रय नहीं हो रहा है उसको हम उत्पाद रेखा से धीरे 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 हटाते जाएँगे। यानी अपनी उत्पाद रेखा को छोटा करने की जो प्रक्रिया है यह संकुचन संबंधी रीति नीति कहलाता है। कंपनी ऐसे जो वस्तुएँ होती हैं उसका निर्माण को क्या कर देता है, बंद कर देता है, उसका उत्पादन को बंद कर देता है, जिससे कंपनी का जो ये कंपनी की जो उत्पाद रेखा है वह छोटा हो जाता है। इसके बाद है अगला तीसरा, नए प्रयोगों का विकास संबंधी रीति नीति। यानी हमारा जो उत्पाद है, दस पीस बना, दस बनाया, दस हमारा उत्पाद है या बीस हमारा जो उत्पाद है, उसमें हम क्या करते हैं कि उस उत्पाद को विक्रय करने के लिए हम जो है नए नए जगहों की खोज करते हैं, नए नए प्रयोगों की खोज करते हैं ना, जिससे हमारा वस्तुओं का खपत ज़्यादा हो सके। जैसे अगर हम आलू से, आलू की बात करें तो आलू का प्रयोग सब्जी बनाने के लिए, चिप्स पापड़ बनाने के लिए, ठीक है, उसी तरह उसका और भी प्रयोग कर सकते हैं आलू का अचार बनाने के लिए। तो यानी एक उत्पाद का हम कहाँ कहाँ नए नए तरीके को नए नए तरीकों से उसका उपयोग कर सके हैं, ये स्थिति इसके अंतर्गत आता है। ठीक, इसके बाद है उत्पाद परिवर्तन संबंधी रीति नीति। उत्पाद परिवर्तन संबंधी रीति नीति यह बताता है कि उत्पाद को, जो हमारे उत्पाद रेखा है उसमें जो जो उत्पाद है वो लंबे समय तक चलता रहे, लंबे समय तक विक्रय होता रहे। तो लंबे समय तक विक्रय होने के लिए उसमें संशोधन करना ज़रूरी हो जाता है। तो जब तक हम उसमें संशोधन नहीं करेंगे, उसमें परिवर्तन नहीं करेंगे, नया नया चीज़ नहीं लाएँगे, सुधार नहीं उसमें सुधार नहीं करेंगे, तब तक हमारा जो वस्तु है वह वर्तमान परिस्थिति के अनुसार वो विक्रय नहीं हो पाएगा। तो इसमें हमको ध्यान में रखना है कि हम उत्पाद के जो उत्पाद में क्या क्या परिवर्तन कर सकते हैं, तो उसमें थोड़ा सुधार कर सकते हैं, उसके लाइफ साइकिल को बढ़ा सकते हैं, इस तरह की चीज़ें इसके अंतर्गत आएंगे। इसके बाद आपका है ऊर्ध्वमुखी एवं अधोमुखी व्यापार संबंधी रीति नीति। ऊर्ध्वमुखी मतलब क्या है, ऊपर की ओर, ट्रेडिंग अप, और दूसरा होता है ट्रेडिंग डाउन स्ट्रेटजी। तो एक समय जब बाज़ार ऊपर की तरफ चलता है, यानी हमारे बाज़ार में पकड़ ज़्यादा रहेगा, तो हम ऊर्ध्वमुखी व्यापार नीति अपनाएंगे। उसमें जो भी चीज़ें प्रयुक्त प्रयुक्त होगा उसका हम ध्यान में रख करके चलेंगे। जैसे कि एक बात करते हैं कि यदि कपड़ा पचास रुपये मीटर का बिक रहा है तो कोई भी ऐसा उसी संबंध में दूसरा उत्पाद भी जोड़ लेंगे कि भाई पचास रुपये मीटर का कपड़ा बिक रहा है तो दूसरा कपड़ा भी पचास रुपये मीटर तक का बिकेगा, तो उस तरह का दूसरा हम और भी प्रोडक्ट ला सकते हैं। ठीक है, तो ऐसी स्थिति को ऊर्ध्वमुखी व्यापार रीति नीति कहते हैं। अधोमुखी में क्या होता है कि ये संकुचन की तरह होता है कि इसमें जो है कंपनी अपनी जो व्यापार नीति है उसमें ये देखता है कि हमारा जो व्यापार ठीक ढंग से चल नहीं रहा है, तो उस उस वस्तु को क्या करना शुरू कर देता है, वो त्यागना शुरू कर देता है, या उसको बेचने के लिए जो कीमत है वो नीचे रखना पड़ शुरू कर देता है। तो ऐसी स्थिति को अधोमुखी व्यापार नीति कहते हैं। इसके बाद हमारा आता है उत्पाद विभिन्नीकरण एवं बाजार विभक्तीकरण रीति नीति। उत्पाद विभिन्नीकरण, उत्पाद विभिन्नीकरण मतलब क्या है कि हम जो है उत्पाद को अलग अलग श्रेणी में बांटते हैं। एक एकाधिकारी प्रतियोगिता वाले बाजार की कीमत में कीमत विहीन प्रतिस्पर्धा करना चाहता है। कीमत विहीन प्रतिस्पर्धा कहने का मतलब क्या है कि हमारा जो वस्तु है, हमारा जो भी वस्तु है वह उसकी जो हम कीमत में कोई परिवर्तन नहीं करना चाहते हैं, बल्कि हम दूसरे तरह से अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं। इसको बोलते हैं कीमत विहीन प्रतिस्पर्धा।
जैसे प्रतियोगिता करा करके उसको कुछ चीज़ें भेंट देना, एक के साथ एक फ्री, ठीक है। इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो कीमत में कोई चेंज नहीं करेंगे, बल्कि क्या करते हैं अन्य तरीके से अपने प्रतिस्पर्धा में हमको बने रहने का प्रयत्न हम करते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उत्पाद विभिन्नीकरण कहते हैं। बाजार विभक्तिकरण, बाजार विभक्तिकरण कहने का मतलब क्या है, ये बाजार विभक्तिकरण के ऐसी रीति नीति है जिसके माध्यम से हम अपने बाजार में अधिक से अधिक भागों पर कब्जा करने की बात हम करते हैं। तो ये होता है बाजार विभक्तिकरण। तो इस प्रकार ये जो है उत्पाद रेखा रीति नीति को आगे बढ़ाने के लिए किस प्रकार हमें अपने उत्पाद रेखा को आगे बढ़ा सकते हैं या उसमें घटोतरी कर सकते हैं, ऐसी परिस्थिति के लिए हमने जो रीति नीति बनाया है उत्पाद रेखा रीति नीति। तो इस प्रकार इस जो हमारा जो वीडियो है इस टर्म में हमने उत्पाद रेखा के बारे में पढ़ लिए हैं, ठीक है, उत्पाद रेखा के बारे में पढ़ लिए हैं। इसमें थोड़ा सा एक चीज़ और है, उसको भी हम लोग थोड़ा सा ध्यान दे देते हैं ना। उत्पाद सरलीकरण, उत्पाद सरलीकरण का आइए जानते हैं इसका अर्थ क्या होता है। तो इस नीति का प्रयोग करने वाली कंपनी एक या कुछ ही उत्पादों का निर्माण कार्य करती है। सरलीकरण के अंतर्गत अनावश्यक वस्तुओं का निर्माण बंद कर दिया जाता है, यानी कोई भी ऐसी वस्तु जो हमारे उत्पाद रेखा के अंतर्गत है तो हम उस वो उसका जो है विक्रय कम हो रहा है या तो नहीं हो रहा है, उसको हम उस वस्तु का निर्माण बंद कर देंगे। सरणी सरलीकरण करने वाले पक्षों का कहना है कि इसके कारण फुटकर व्यापारी, थोक व्यापारी और उत्पादनकर्ता आदि को कुछ ही वस्तुओं के साथ व्यवहार करने के कारण अधिक कुशलता से कार्य कर पाते हैं। कहने का मतलब क्या है कि यदि हमारे पास बहुत सारे वस्तुएँ होंगी तो ऐसी परिस्थिति में हम सभी वस्तुओं पर विक्रय करने के लिए ध्यान नहीं दे सकते हैं। यदि हमारे पास सीमित वस्तु होंगी तो उस वस्तुओं को हम अच्छे प्रकार, भले प्रकार से ध्यान दे करके उसमें हम अधिक कुशलता प्राप्त कर सकते हैं। उत्पाद पंक्ति जो सरलीकरण है उसके लिए हमको निरंतर अध्ययन करना आवश्यक होता है। जब तक हम उसके बारे में अध्ययन नहीं करेंगे तब तक हम कोई निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं। इसमें प्रत्यक्ष रूप से तथा अप्रत्यक्ष रूप से लाभ कितना है, हो रहा है, उसमें योगदान दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, इन सब बातों को ध्यान में रखेंगे तभी हम सरलीकरण कर पाएंगे। सरलीकरण करने के लिए लाभों का अध्ययन, यानी अगर वो लाभदायक नहीं है तो उसको हम उत्पाद पंक्ति से बाहर करने की प्रयास करते हैं। और कुछ जो प्रोडक्ट है उस पर ही हम फोकस करते रहते हैं। इसके बाद जानते हैं कि ये जो उत्पाद सरलीकरण है इसके लाभ हमारा क्या क्या हो सकता है, क्या हमारा लाभ है, क्या हमारा सरलीकरण से हमको क्या लाभ हो सकता है और सरलीकरण से हमको क्या नुकसान हो सकता है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले सरलीकरण का क्या लाभ है, तो व्यवसाय के लाभों में वृद्धि। देखिए, उत्पाद में कई सारे, कई ऐसे जो हमारे उत्पाद पंक्ति उसमें कई सारे ऐसे उत्पाद होते हैं जो लाभ नहीं देते, बल्कि वो हम, वो हमको क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है। तो ऐसी स्थिति में कंपनी के जो लाभ होती हैं वह घटने लगता है। लेकिन अगर उत्पाद सरलीकरण कर देते हैं तो व्यवसाय के जो लाभ है उसमें वृद्धि हो जाता है। लाग, लागत में कमी, लागत में कमी कहने का मतलब क्या है, कुछ ऐसे यानी अगर हम कम उत्पादन करेंगे तो उसमें उत्पाद सरलीकरण करने, उत्पाद सरलीकरण यानी उसमें निरीक्षण का व्यय ये सब जो है कम हो जाता है। रख रखाव के जो खर्चे हैं वो भी कम आते हैं। थोड़ा मात्रा में उत्पादन करने की तुलना में कुछ ही कुछ ही उत्पादों को अधिक मात्रा में उत्पादन करने से हमारी जो लागत होती है उसमें पर्याप्त कमी आती है। तीसरा जो पॉइंट है इसमें विशिष्ट विशिष्ट यंत्रों एवं विधियों का प्रयोग। विशिष्ट यंत्रों एवं विधियों का प्रयोग कहने मतलब क्या, अगर हम कम मात्रा में उत्पाद बना रहे हैं, कम मात्रा कहने मतलब क्या, कम संख्या में उत्पाद बना रहे हैं, तो हम विशिष्ट यंत्र का प्रयोग कर सकते हैं, विशिष्ट विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि अगर हम बहुत ज़्यादा मात्रा में यानी बहुत ज़्यादा उत्पाद वस्तुओं का निर्माण कर रहे हैं तो ऐसी परिस्थिति में हम जो है विशिष्ट यंत्रों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। जो चल रहा है वर्तमान में उसी का बात करेंगे। इसके बाद विपणन संगठन में सुगमता, ये पॉइंट छूट गया है, उसको आप लोग एडिशन में ऐड कर लीजिएगा। विपणन संगठन में सुगमता यानी जो हमारा विपणन का जो संगठन है उसमें सुगमता आएगी, उसको उत्पादन में जो नियंत्रण करेंगे उस वो काफ़ी आसान हो जाएगा ना। इस प्रकार ये हमारा उत्पाद सरलीकरण का लाभ है। उत्पाद सरलीकरण का कुछ दोष है, कोई भी ऐसा चीज़ है जो दोष रहित नहीं हो सकता है, तो इसलिए जो हमारा उत्पाद सरलीकरण है इसमें भी कुछ दोषें हैं, जैसे विभिन्न आवश्यकताओं की संतुष्टि संभव नहीं। हमारे जो मनुष्य जो है उसकी जो आवश्यकताएँ अनंत है और जो बहुत सारे आवश्यकताएँ हैं उसको उत्पाद सरलीकरण के माध्यम से पूरा हम नहीं कर सकते, क्योंकि उत्पाद सरलीकरण जो है उत्पादों को हटाने की बात करता है और मनुष्य की जो आवश्यकता है वो कम हो नहीं सकता है। हम्म, तो इस प्रकार ये जो है इसका एक प्रमुख दोष है कि यह जो है आवश्यक विभिन्न आवश्यकताओं को संतुष्टि नहीं करा सकता। दूसरा, अधिक विकास नहीं। कोई भी संस्था जो है अगर सीमित वस्तुओं का निर्माण करता है तो उसका विकास बहुत ज़्यादा नहीं हो पाएगा ना, क्योंकि जिसकी प्रोडक्ट ज़्यादा रहेगा वह ज़्यादा मात्रा में विक्रय करेगा ना, ज़्यादा ज़्यादा लाभ करे, लाभ प्राप्त करेगा। इसके अलावा औद्योगिक अस्थिरता में वृद्धि, ये क्या करता है? औद्योगिक अस्थिरता में वृद्धि, बहुत सारे उत्पाद होने के कारण हमारे पास औद्योगिक में उद्योग में परिवर्तन होता है ना अलग अलग यूनिट लगते हैं, लोगों को रोज़गार मिलता है। यदि हम उत्पाद को सरलीकरण करना शुरू करें, यानी जिस कोई भी उत्पाद का जो है उत्पादन अगर घटा दें या बंद कर दें तो उससे क्या होगा, लोगों में औद्योगिक अस्थिरता आ जाएगा। लोग जो है हड़ताल तालेबंदी भी करना शुरू कर देते हैं क्योंकि उनको रोज़गार छीनने का डर शुरू हो जाता है। तो इस प्रकार इसमें हम जो है उत्पाद सरलीकरण का लाभ और दोष इस वीडियो में हमने कवर कर लिया है। बाकी जो नेक्स्ट चीज़ें हैं वो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। धन्यवाद।